बास्केट बॉल कोट आर मेड ओनली नौर्ट तू साउट डारेक्शन्स बास्केटबॉल कोट की अगर हम बात करते हैं तो हमारा बास्केटबॉल कोट भी नौर्ट टू साउट डारेक्शन्स में ही ड्रॉ की आजाता है बात करते हैं कि खिलाडियों के थकने की कौन-कौन सी वज़ा है खिलाडियों की मास पेसिऊ में कोशिकाओं में oxygen की कम ही आ जाती है जिसके कारण carbon dioxide अधिक हो जाता है और lactate acid बनने लगता है accumulate होने लगता है जिसके करारें खिलाडी क्या हो जाता है जल्दी ठक जाता है बात करते हैं clock by direction and anti clock by direction 1896 में Athens में जब Olympics हुआ ऐलम्पिक्स की जब दोड़ हुई 1896 में जब मॉडरन ओलम्पिक स्टार्ट हुआ तो उसमें खिलाडियों को क्लॉग वाइड डिरेक्शन्स में दोड़ाया गया तो खिलाडियों ने उसकी कम्प्लेंड की कि सावम को इसमें दोड़ने में बहुत दिक्कत आती है तो 1900 यानि कि सावम को इसमें दोड़ने में बहुत सी दिक्कते आती है तो 1904 यानि कि जब नेक्स्ट ओलम्पिक हुआ 1904 सेंट लुइस अमेरिका का जब ओलम्पिक्स हुआ तो उसमें खिलाडियों को एंटी क्लॉग वाइड डिरेक्शन्स में दोड़ाया गया तो खिलाडियों को को आपस में जोडने की कोशिश की होगी सपोज एक मैगनेट का नौर्थ पोल और दूसरे मैगनेट का नौर्थ पोल आपस में अगर आपने उसको जोडने की कोशिश की होगी तो आपस में नहीं जोड़े होगे आपस में रिपैल हुए होगे एक दूसरे से नहीं चिपके हो तो two north pole or two south pole repel each other यानि कि अगर not to north pole को आपस में जोडने की कोशिश करेंगे तो repel हो जाएंगे, एक दूसरे से repel हो जाएंगे वो नहीं जोड़ेंगे and two south pole, अगर south pole को भी two south pole को भी आपस में जोडने की कोशिश करेंगे तो आपस में वो repel हो जाएंगे, एक दूसरे से अलग हो जाएंगे, एक दूसरे से चिपकेंगे, नहीं जुड़ पाईगे, ठीक है, प्रिथवी भी हमारी क्या है, anti-clockwise directions में ही गूमती है, हमारी जो प्रिथवी है, वो anti-clockwise directions में ही, में move करती रहती है, there are two kind of magnet poles, north and south, like pole, repel and opposite pole is attract, यानि कि अगर हम एक magnet का north लेते हैं, और एक iron यानि कि एक लोहे की छड़ी को, एक iron को अगर हम आपस में जोडने की कोशिश करेंगे, तो आपस में एक दूसरे से attract हो जाएंगे, वो आपस में एक दूसरे से जोड़ जाएंगे, वो आपस में एक नौर्थ पोल ऑफ दा वन मेगनेट एट्रेक्ट दा साउथ पोल ऑफ एनदर दा साउथ पोल एट्रेक्ट दा नौर्थ पोल यानि कि जो नौर्थ पोल है वो साउथ पोल को एट्रेक्ट करता है और वो साउथ पोल है वो नौर्थ पोल को एट्रेक्ट करता है यही सारा प्र होता है iron pigments क्या करते हैं यह iron pigments hemoglobin को oxygen का transportation का काम करते हैं due to this magnetic force क्योंकि जो हमारी प्रत्वी है वो north pole और south pole पर टिकी हुई है उसका north और हमारे iron pigment का south इस direction में अगर आप move करेंगे तो आपका जो blood का circulation है वो बहुत normal चलेगा यही एक कारण है जिसके बज़े से basketball court को north to south directions में ही ड्रॉ किया आयता है ना सिर्फ basketball court जितने भी हम games and sports में जितने भी courts देखते हैं वो सभी north to south directions में ही बनाए जाते हैं due to this magnetic force जिसकी बज़े से जो blood का circulation है वो बहुत सामाने चले बहुत से लोग यह बोलते हैं कि sun का effect पढ़ता है sun की light है सुबह बच्चों पर पढ़ती है इस बेज़े से हम north to south direction पर रखते हैं नहीं और कुछ लोग यह भी बोलते हैं कि हवाई पूर अब से पस्चिम पस्चिम से पूर अब चलती है यह भी गलत है यह भी कोई साइंटिफिक बेस नहीं है जिसके कारण से हम यह कह सकते हैं कि जो हमारा कोट है north to south direction में ही बनाए जाएगा यहां तक कि अगर आप indoor कोट का भी ड्रॉ कर रहे हैं इंडोर कोट को ड्रॉ करने की सोच रहे हैं तो उसका अभी directions आप north to south रखेंगे क्योंकि due to this magnetic force जिसके बज़े से जो blood का circulation है वो बहुत सामान्य हो यही एक कारण है जिसके बएसे बास्केट बॉल कोट north to south directions में बनाए जाते हैं अगर आप direction चेंज करेंगे तो आपका blood का circulation तो होगा पर वो प्रॉपर कोशिकाओं तक नहीं पहुचेगा आपका जो कोशिकाओं में जो blood पहुचता है वो प्रॉपर नहीं पहुचेगा जिसके कारण आपको दिक्कत होगी परिशानी होगी खिलाली को यही एक कारण है जो not to south directions में ही basketball court draw होते हैं due to this magnetic force अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like and comment and share जरूब रहे हैं next वीडियो के लिए जल्दी मिलेंगे जैहन